तो फाइनली बच्चों, कक्षा आठ विज्ञान का जो चैप्टर नंबर दस है आपके किशोरावस्था की ओर, और इस चैप्टर के जो कंप्लीट नोट्स हैं वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और शानदार नोट्स हैं, ऐसे नोट्स आपको किसी भी प्लेटफॉर्म पर नहीं मिलने वाले हैं। ओके, तो वीडियो को आपको अंत तक देखना है और इससे पहले के जितने भी चैप्टर हैं, यानी चैप्टर नंबर एक से चैप्टर नंबर नौ तक के ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिए हैं। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है, नोट्स के वीडियो को नहीं देखा है, तो उन सभी वीडियो के जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां पर आप देख सकते हैं। और ये नोट्स साथ साथ में आप लिख भी सकते हैं या इन नोट्स को आप Purchase भी कर सकते हैं। अब नोट्स आपको कैसे Purchase करना है तो इसकी पूरी जो प्रोसेस है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ जाकर आप ये नोट्स Purchase कर सकते हैं। या फिर यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, इन कॉन्टैक्ट नंबर से आप हमें संपर्क कर सकते हैं और ये शानदार कलरफुल नोट्स हैं, इन नोट्स को आप Purchase कर सकते हैं और साथ साथ में आप इन नोट्स को लिख भी सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये कंप्लीट जो चैप्टर है और इस वीडियो के अंदर मैं आपको नोट्स के साथ समझाने वाला हूं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं किशोरावस्था, यानी किशोरावस्था क्या है। तो मेन जो हेडिंग है वो आपको किशोरावस्था लिखना है। और किशोरावस्था क्या है, तो किशोरावस्था की क्या परिभाषा होती है कि जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं, ऐसे बदलाव होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, उसे हम क्या कहते हैं, किशोरावस्था कहलाते हैं, किशोरावस्था कहलाती है। और किशोरावस्था में मेन जो पॉइंट है वो आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ पर मैंने हाईलाइट किया हुआ है, यानी जो भी मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ है उनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। तो किशोरावस्था है वो लगभग ग्यारह वर्ष की आयु से शुरू होती है और यह अठारह या उन्नीस वर्ष की आयु तक रहती है। इसे भी हम क्या कहते हैं, किशोरावस्था कहते हैं। और उसके बाद में है टीनेजर्स, यानी टीनेजर्स क्या है, तो काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है कि टीनेजर्स क्या है। तो टीनेजर्स भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो टीनेजर्स की क्या परिभाषा होती है कि किशोरों को टीनेजर्स कहा जाता है, यानी जो किशोर होते हैं, जो लड़के होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, टीनेजर्स कहते हैं। और लड़कियों में यह अवस्था लड़कों की अपेक्षा एक या दो वर्ष पूर्व शुरू हो जाती है, यानी लड़कों जो लड़के हैं उनकी अपेक्षा लड़कियों में ये जो अवस्था होती है ये एक या दो वर्ष पहले ही शुरू हो जाती है। उसके बाद में है यौवनारंभ, यानी यौवनारंभ क्या है, तो किशोरावस्था के दौरान मनुष्य के शरीर में अनेक परिवर्तन आते हैं, अनेक बदलाव आते हैं और यह परिवर्तन यौवनारंभ कहलाते हैं। और इनमें सबसे महत्वपूर्ण परिवर्तन है कि लड़के और लड़कियों की जो जनन क्षमता है उसका विकास है वो शुरू हो जाता है।
उसके बाद में नेक्स्ट है आपके यौवनारंभ में होने वाले परिवर्तन, यानी यौवनारंभ है उनमें होने वाले कौन कौन से परिवर्तन हैं। तो इसमें पहला परिवर्तन क्या है, लंबाई में वृद्धि, यानी लंबाई है वो बढ़ने लगती है। तो यौवनारंभ के समय लड़के और लड़कियां हैं उनमें अनेक परिवर्तन होते हैं, अनेक बदलाव होते हैं, उनमें से लंबाई में वृद्धि भी एक क्या है, परिवर्तन है। और इस समय लंबाई में एकाएक वृद्धि होती है जिसे हम आसानी से देख सकते हैं। लंबाई है उसको हम आसानी से देख सकते हैं और अलग अलग व्यक्तियों की जो लंबाई है वो वृद्धि की दर भिन्न भिन्न होती है। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपकी शारीरिक आकृति में परिवर्तन, यानी दूसरा चेंजेस क्या होगा, शारीरिक जो आकृति है उनमें परिवर्तन होगा। तो यौवनारंभ के समय व्यक्ति के कंधे और सीने में परिवर्तन है वो तीव्रता से होता है, यानी तेजी से होता है, और कंधे हैं वो फैलकर चौड़े हो जाते हैं। लड़कियों में कमर का निचला भाग चौड़ा हो जाता है और वृद्धि के कारण लड़कों में शारीरिक जो पेशियां हैं वो लड़कियों की अपेक्षा सुस्पष्ट और गठी हुई दिखाई देती हैं। तो ये शारीरिक आकृति में परिवर्तन होता है। उसके बाद में है स्वर में परिवर्तन, यानी बोलने में परिवर्तन। तो यौवनारंभ है उसमें स्वर यंत्र अथवा लेरिंकस में वृद्धि का जो प्रारंभ है वो होता है और लड़कों का स्वर यंत्र विकसित होकर अपेक्षाकृत क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर यंत्र गले के सामने की ओर सुस्पष्ट उभरे भाग के रूप में दिखाई देता है, जिसे हम क्या कहते हैं, एडम्स एप्पल कहते हैं, यानी जिसको कंठमणि कहा जाता है। और मैंने इसको हाईलाइट किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद में है कि जो लड़कियां हैं उनका स्वर यंत्र छोटा होता है और बाहर से दिखाई नहीं देता है, ये आपको इसमें लिखना है। उसके बाद में नेक्स्ट है आपकी कि स्वेद और तेल ग्रंथियों की क्रियाशीलता में वृद्धि। तो स्वेद और जो तेल ग्रंथियां हैं उनकी क्रियाशीलता में वृद्धि है वो किस प्रकार से होती है। तो किशोरावस्था में स्वेद और तेल ग्रंथियों का स्राव है वो बढ़ जाता है और इन ग्रंथियों की अधिक क्रियाशीलता के कारण कुछ व्यक्तियों के चेहरे पर फुंसियां और मुहासे आदि हो जाते हैं। और उसके बाद में है यहाँ पर नोट, तो ये नोट आपको जरूर याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट है आपके कि स्वेद ग्रंथि, तेल ग्रंथि तथा लार ग्रंथि जैसी कुछ ग्रंथियां अपना स्राव वाही वाहियों द्वारा स्रावित करती हैं। अंतः स्रावी ग्रंथियां हार्मोन को सीधे रुधिर प्रवाह में निर्मोचित करती हैं, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं, नलिका विहीन ग्रंथियां भी कहते हैं। तो काफी बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि नलिका विहीन ग्रंथियां किसे कहते हैं, इसकी जो परिभाषा है वो काफी बार आपके बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है। उसके बाद में है जनन अंगों का विकास, यानी जो जनन अंग हैं उनका विकास है वो किस प्रकार से होता है।
तो यौवनारंभ में नर जननांग जैसे कि वृषण एवं शिश्न पूर्णतः विकसित हो जाते हैं और वृषण से शुक्राणु हैं उनका उत्पादन भी शुरू हो जाता है। लड़कियों में अंडाशय साइज में वृद्धि हो जाती है और तथा अंड परिपक्व होने लगते हैं। अंडाशय से अंडाणु है उनका निर्मोचन भी क्या हो जाता है, प्रारंभ हो जाता है। उसके बाद में है मानसिक, बौद्धिक और संवेदनात्मक परिपक्वता प्राप्त होना। तो किशोर अधिक स्वतंत्र अथवा सचेत होते हैं। इस समय सीखने की क्षमता है वो सबसे ज्यादा होती है, सर्वाधिक होती है। कभी-कभी परिवर्तनों की वजह से किशोर अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं। उसके बाद में है गौण लैंगिक लक्षण, यानी गौण लैंगिक लक्षण क्या है, इनकी परिभाषा आ सकती है कि गौण लैंगिक लक्षण क्या होते हैं। तो युवा अवस्था में लड़कियों में स्तन है उनका विकास होने लगता है, स्तनों का विकास होने लगता है और तथा लड़कों के चेहरे पर बाल उग जाते हैं, अर्थात दाढ़ी मूछें आने लगती हैं। ये लक्षण क्योंकि लड़कियों को लड़कों से पहचानने में सहायता करते हैं, अतः इन्हें क्या कहते हैं, गौण लैंगिक लक्षण कहा जाता है। और अभी तक बच्चों यदि आपने कमेंट में जय माता दी नहीं लिखा है तो जय माता दी जरूर लिखें, और वीडियो आपको कैसा लगा वो भी आपको कमेंट करके बताना है, ये नोट्स आपको कैसे लगे ये भी आपको कमेंट करके बताना है। उसके बाद में है नोट आपके इंपॉर्टेंट है कि किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तन हैं वो हार्मोन द्वारा नियंत्रित होते हैं। आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किशोरावस्था में होने वाले जो परिवर्तन हैं, जो चेंजेस हैं, जो परिवर्तन हैं, जो बदलाव हैं, वो किसके द्वारा नियंत्रित होते हैं? तो ये हार्मोन के द्वारा नियंत्रित होते हैं। उसके बाद में है लिंग हार्मोन। तो नर में वृषण द्वारा और मादा में अंडाशय द्वारा स्रावित हार्मोन है वो क्या कहलाते हैं, लिंग हार्मोन कहलाते हैं। अब लिंग हार्मोन आपके दो प्रकार से पूछे जाते हैं, एक तो आपके नर लिंग हार्मोन होते हैं और दूसरा आपके मादा लिंग हार्मोन। तो सबसे पहले नर लिंग हार्मोन, नर लिंग हार्मोन का नाम क्या है आपके, टेस्टोस्टेरोन। इसको मैंने हाईलाइट किया है ताकि आप अच्छे से याद कर सकें। इसके कार्य क्या हैं, तो इसमें पहला कार्य है कि यह वृषण द्वारा स्रावित होता है और दूसरा कार्य क्या है कि यह शुक्राणु उत्पन्न करने की क्षमता उत्पन्न करता है। उसके बाद में है आपके मादा लिंग हार्मोन। तो मादा लिंग हार्मोन का नाम क्या है आपके, एस्ट्रोजन। इसको भी मैंने हाईलाइट किया है। हाईलाइट क्यों किया है, ताकि आप आराम से इसको अच्छे से याद कर पाएं। उसके बाद में इसके कार्य क्या है, तो इसमें पहला कार्य है कि अंडाशय द्वारा स्रावित होते हैं, दूसरा है कि ये गर्भ गर्भधारण में सहायक होते हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पर जो रामबाण है सबसे इंपॉर्टेंट है कि नर हार्मोन और मादा हार्मोन के उत्पादन का नियंत्रण एक अन्य हार्मोन द्वारा भी किया जाता है जो पीयूष ग्रंथि अथवा पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा स्रावित किया जाता है। ये हाईलाइट जो लाइन मैंने यहाँ पर लिखी है ये एग्जाम में आ सकती है आपकी, ओके। और उसके बाद में देखिए जनन प्रक्रिया प्रारंभ करने में हार्मोन की भूमिका।
तो जनन प्रक्रिया प्रारंभ करने में हार्मोन की क्या भूमिका है? तो अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन रुधिर प्रवाह में स्रावित करती हैं, जिससे वह शरीर के विशिष्ट भाग अथवा लक्ष्य स्थल तक पहुंच सकें। हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। वृषण और अंडाशय लैंगिक हार्मोन स्रावित करते हैं। पीयूष ग्रंथि अनेक हार्मोन स्रावित करती हैं। उनमें से एक हार्मोन अंडाशय में अंडाणु और वृषण में शुक्राणु के परिपक्व होने को क्या करते हैं? कंट्रोल करते हैं, उसको नियंत्रित करते हैं। उसके बाद में है मानव में जनन काल की अवधि। अब मानव उसमें जनन काल की अवधि क्या है? तो मानव में किशोरावस्था में जब वृषण तथा अंडाशय युग्मक उत्पादित करने लगते हैं तब वे जनन के योग्य हो जाते हैं। और स्त्रियों में जननावस्था का प्रारंभ है वो यौवनारंभ यानी 10 से 12 वर्ष की आयु से हो जाता है और 45 से 50 वर्ष की आयु तक चलता है। यौवनारंभ है उस पर अंडाणु परिपक्व होने लगते हैं और अंडाशयों में एक अंडाणु परिपक्व होता है और लगभग 28 से 30 दिनों के अंतराल पर किसी एक अंडाशय द्वारा निर्मोचित होता है। उसके बाद में देखिए ऋतुस्राव या रजोधर्म। तो ऋतुस्राव या रजोधर्म क्या है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकता है कि गर्भाशय की दीवार मोटी अथवा स्पंजी हो जाती है, लेकिन निषेचन न होने पर यह धीरे-धीरे टूटती है और रुधिर व म्यूकस के रूप में योनि मार्ग से बाहर निकलती है, जिसे क्या कहते हैं, ऋतु ऋतुस्राव या रजोधर्म कहते हैं। और ऋतुस्राव लगभग 28 से 20, 28 से 30 दिन में एक बार होता है। पहला ऋतुस्राव है वो यौवनारंभ में होता है, जिसे क्या कहते हैं, रजोदर्शन कहते हैं। और लगभग 45 से 50 वर्ष की आयु में ऋतुस्राव होना रुक जाता है। और ऋतुस्राव के रुक जाने की जो क्रिया है उसको हम क्या कहते हैं, रजोनिवृत्ति कहते हैं। उसके बाद में है संतति का लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, यानी क्या पता चलता है कि लड़का है या लड़की है, तो उसके लिए जो संतति है उसका लिंग निर्धारण की, किया जाता है और किस प्रकार से पहचा-, पहचाना जाता है तो वो हम पढ़ने वाले हैं। तो गुणसूत्र प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होता है। यह आप जानते हैं कि जो गुणसूत्र होते हैं वो प्रत्येक कोशिका के केंद्रक में उपस्थित होते हैं। सभी मनुष्य की कोशिकाओं के केंद्रक में 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं और इनमें से दो गुणसूत्र यानी एक जोड़ी लिंग सूत्र हैं जिन्हें एक्स और वाई कहते हैं। स्त्री है उसमें एक्स गुणसूत्र होते हैं, जबकि पुरुष होता है उसमें एक गुणसूत्र एक्स होता है और एक वाई होता है। और जब एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दो एक्स गुणसूत्र होंगे तथा वह मादा शिशु में विकसित होगा।
और यदि अंडाणु को निषेचित करने वाले, यदि अंडाणु को निषेचित करने वाले शुक्राणु में वायु गुणसूत्र हैं तो युग्मनज नर शिशु में विकसित होगा, ये आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद में है लिंग हार्मोन के अतिरिक्त अन्य हार्मोन। तो इसमें पहला क्या है, पीयूष ग्रंथि। यहां से आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चंस हैं वो फिक्स पूछे जाते हैं। पीयूष ग्रंथि से पूछा जा सकता है, थायराइड से भी आ सकता है, एड्रिनल से भी आ सकता है। तो देखिए अच्छे से आपको ध्यान से पढ़ना है। तो सबसे पहले है पीयूष ग्रंथि। यह हमारे मस्तिष्क के निचले भाग में स्थित होती है। इसका आकार है वो मटर के दाने के आकार का होता है और इससे निकलने वाले हार्मोन अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों की क्रियाविधि है उस पर क्या करते हैं, नियंत्रण रखते हैं। उसके बाद में है थायराइड ग्रंथि। तो थायराइड ग्रंथि क्या है, यह ग्रंथि श्वास नली के दोनों ओर अधर तल पर स्थित होती है। इसे स्रावित हार्मोन थायरोक्सिन है जो आयोडीन द्वारा क्या करता है, बनता है। थायराइड ग्रंथि क्या होती है, यह ग्रंथि श्वास जो नली होती है, हम सांस लेते हैं, उसके दोनों ओर जो अधर तल है उस पर स्थित होती है। इसे स्रावित हार्मोन का क्या नाम है, थायरोक्सिन है, और जो आयोडीन के द्वारा बनता है। और आयोडीन की कमी से आपको पता है गलगंड या गल ग्रंथि या गोइटर या घेंगा रोग हो जाता है, जिसमें गला है वो फूला हुआ रहता है। उसके बाद में है एड्रिनल ग्रंथि। तो एड्रिनल ग्रंथि क्या होती है, यह ग्रंथि वृक्क के ऊपरी भाग पर स्थित होती है। इसे स्रावित हार्मोन एड्रीनलिन हार्मोन है और यह रुधिर में नमक की मात्रा को क्या करता है, संतुलित करता है। और उसके बाद में है आपके अग्नाशय ग्रंथि। यानी अग्नाशय ग्रंथि क्या है, यह आमाशय के नीचे, यह आमाशय के नीचे स्थित होती है। इसे स्रावित हार्मोन इंसुलिन है। यानी जो अग्नाशय ग्रंथि है उसे स्रावित हार्मोन का नाम क्या है, इंसुलिन। और यह रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा को क्या करती है, नियंत्रित करती है। इसकी कमी से मूत्र के साथ ग्लूकोज है वो बाहर आता है, जिसे हम क्या कहते हैं, मधुमेह रोग कहते हैं। और उसके बाद में है नोट। यहाँ पर जो नोट लिखा हुआ है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लार्वा से वयस्क बनने वाले परिवर्तन को क्या कहा जाता है, कायांतरण कहा जाता है। और कीटों में कायांतरण का जो नियंत्रण है वो किसके द्वारा किया जाता है, कीट हार्मोन के द्वारा किया जाता है। यह आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में है जननात्मक स्वास्थ्य। यानी जननात्मक स्वास्थ्य क्या होता है, तो व्यक्ति का कायिक और मानसिक विसंगति मुक्त होना उस व्यक्ति का स्वास्थ्य कहलाता है। किसी भी आयु के व्यक्ति के शरीर को स्वस्थ रखने के लिए उसे संतुलित आहार की आवश्यकता होती है।
और उसके बाद में है किशोर की पोषणिक आवश्यकताएं। तो इसमें सबसे मेन है आपकी संतुलित आहार, यानी संतुलित आहार क्या होता है। तो संतुलित आहार का अर्थ है भोजन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन और खनिज का पर्याप्त मात्रा में क्या होना चाहिए, समावेश होना चाहिए। तो उसे हम क्या कहते हैं, संतुलित आहार कहते हैं। और हमारा जो भारतीय भोजन है जिसमें रोटी होती है, चावल हैं, दाल हैं, सब्जियां हैं, ये सब होती हैं, तो वो भी क्या है, एक संतुलित आहार है। और जो दूध अपन पीते हैं वो भी एक प्रकार का क्या है, संतुलित आहार है। और लोहा, यहाँ पर जो लाइन मैंने हाईलाइट की है इंपॉर्टेंट है कि लोहा जिसको आयरन कहते हैं वह एक तत्व होता है जो किसका निर्माण करता है, रुधिर का निर्माण करता है। उसके बाद में है व्यक्तिगत स्वच्छता, यानी व्यक्तिगत स्वच्छता क्या है। हमारे जीवन में व्यक्तिगत स्वच्छता पर ध्यान देना अति आवश्यक है। प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन एक बार स्नान करना चाहिए। शरीर के सभी भागों को स्नान करते समय भली प्रकार धोकर साफ करना चाहिए। यदि सफाई नहीं हुई तो जीवाणु संक्रमण का खतरा है वो बना रहता है। और उसके बाद में है शारीरिक व्यायाम। ताजी हवा में खेलना, टहलना शरीर को स्वस्थ और चुस्त रखता है। सभी युवा, किशोर एवं लड़कियों को टहलना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए, खेलना चाहिए और ये सब जो क्रियाएं हैं ये करनी चाहिए। उसके बाद में है नशीली दवाओं, ड्रग का निषेध करें, यानी किशोर अवस्था में मन और शरीर अत्यधिक क्या होते हैं, क्रियाशील होते हैं, इसलिए असुरक्षित और बेचैन नहीं रहना चाहिए। और किसी भी व्यक्ति द्वारा यह सुझाने पर कि नशीली दवा जिसको ड्रग कहते हैं उसका सेवन करने से आराम मिल सकता है तो उसको कभी नहीं अपनाएं। और जब एक बार नशा करने की लत लग जाती है तब बार-बार नशा करने को मन करता है और नशे हैं वो शरीर को नुकसान पहुंचाते हैं, हमें हानि पहुंचाते हैं और ये स्वास्थ्य और खुशियां हैं उनको भी क्या कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, उनको बर्बाद कर देते हैं। तो इस प्रकार से जो ड्रग्स हैं, जो नशा है वो आपको नहीं करना है, उससे आपको दूर रहना है। और उसके बाद में है एड्स, और एड्स एक प्रकार का रोग है और एड्स का पूरा नाम सभी बच्चों को याद रखना है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम। ओके, और यह जो रोग होता है एचआईवी नामक विषाणु द्वारा होता है और यह वायरस एक पीड़ित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में ड्रग के लिए इस्तेमाल की जाने वाली जो सिरिंज होती है उसके द्वारा भी किया जा सकता है।
और एचआईवी से पीड़ित व्यक्ति के साथ लैंगिक संपर्क स्थापित करने द्वारा भी इस रोग का संक्रमण हो सकता है। इस चैप्टर को मैंने एक वीडियो में नोट्स के माध्यम से आपको समझाया है। वीडियो आपको कैसा लगा वो आपको कमेंट करके बताना है और सभी बच्चों को कमेंट में जय माता दी भी लिखना है। जय माता दी के आशीर्वाद से आप सभी बच्चों के अच्छे नंबर हैं वो science में बनने वाले हैं, क्योंकि मैं प्रत्येक चैप्टर के नोट्स, कलरफुल नोट्स, एकदम बेस्ट नोट्स ला रहा हूं। और मैंने एक से नौ तक के जो चैप्टर हैं वो ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।